हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर आपके अपने चैनल Home's Kitchen में। फ्रेंड्स, अगर आप भी white sauce, red sauce pasta खाकर बोर हो गए हैं तो ये रेसिपी आपके लिए ही है। आज हम बनाएँगे सूपी पास्ता, जो ना सिर्फ आपको बल्कि आपके सब घर वालों को भी बेहद ही पसंद आएगा। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें जिससे मेरी हर आने वाली वीडियो को देखने में आपको आसानी रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना। सूपी पास्ता बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन में डालेंगे वन tablespoon butter, साथ में ही डालेंगे एक छोटा चम्मच oil. अगर आपके पास butter नहीं है तो आप सिर्फ oil भी यूज़ कर सकते हैं। अब दोनों चीज़ों को अच्छे से गर्म होने देते हैं। butter मेल्ट हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च और 12 से 14 कली लहसुन को मैंने चॉप करके लिया है। 20 से 30 सेकंड्स तक लगातार चलाते हुए दोनों चीज़ों को अच्छे से पका लेना है। गैस का फ्लेम मैंने इस स्टेज में लो रखा हुआ है। लो फ्लेम पर हमने लहसुन और हरी मिर्च को पकाना है क्योंकि ये बहुत जल्दी जलने लग जाती हैं, इसलिए गैस का फ्लेम लो रखें। जब लहसुन और हरी मिर्च पक जाएँगे तो हम इसमें डालेंगे प्याज। मैंने एक मीडियम साइज़ के प्याज को चॉप करके लिया है। प्याज की क्वांटिटी आप अपनी चॉइस से कम या ज़्यादा रख सकते हैं। अब प्याज को भी हमने लगातार चलाते हुए एक से डेढ़ मिनट तक पका लेना है। जब प्याज पक जाएँगे तो हम इसमें बाकी वेजिटेबल भी डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने आधा शिमला मिर्च को चॉप करके लिया है, एक गाजर को चॉप करके लिया है, एक तिहाई कप मैंने इसमें डाला है कॉर्न्स, आधा कप बारीक कटी हुई पत्ता गोभी ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, जो भी वेजिटेबल आपको खाना पसंद हो वो वेजिटेबल आप यूज़ कर सकते हैं और जो खाना पसंद नहीं है उनको आप स्किप कर दें। अब टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और चार से पाँच पिंच मैंने इसमें काली मिर्च पाउडर डाला है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और डेढ़ से दो मिनट तक इसी तरह से चलाते हुए इनको पका लेंगे। अभी हम सब्जियों को खुला ही पकाएँगे, ढकेंगे नहीं। तो डेढ़ से दो मिनट तक मैंने सब्जियों को पका लिया है। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी कितना डालना है वो डिपेंड करता है आपने कितना सूपी पास्ता बनाना है और दूसरा आपने पास्ता की क्वांटिटी कितनी लेनी है। मैं एक कप पास्ता इसमें यूज़ करूँगी, इसलिए मैंने चार कप पानी ऐड किया है। जितना पास्ता लेंगे उसका चार गुना हमने पानी डालना है। हाई फ्लेम पर पानी में उबाल आने देते हैं। जब पानी में उबाल आना शुरू हो जाएगा तो हम इसमें डालेंगे Tomato प्यूरी। मैंने दो टमाटर की प्यूरी बनाकर ली है। आप चाहें तो बारीक चॉप करके भी टमाटर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आप चॉप करके टमाटर यूज़ करते हैं तो आप बाकी सब्जियों के साथ डालकर टमाटर को भी पका लें, इस तरह से पानी में ना डालें। तो ये देखिए मैंने Tomato प्यूरी को मिक्स कर लिया है पानी में। अब हम इसमें डालेंगे पास्ता। मैंने यहाँ पर macaroni pasta लिया है। आप किसी भी शेप का पास्ता यूज़ कर सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल हो। मिक्स करेंगे और ढककर सात से आठ मिनट तक मीडियम फ्लेम पर इसको बॉयल होने देते हैं ताकि पास्ता अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, गल जाए।
बीच में एक से दो बार चेक भी कर लेंगे, चला भी लेंगे। तो ये देखिए मैंने पूरा सात से आठ मिनट तक बॉईल कर लिया है पास्ता और पास्ता अच्छे से गल चुका है, सॉफ्ट हो चुका है, काफ़ी थिकनेस भी इसमें आ गई है, काफ़ी सारा पानी ड्राई हो गया है। अब एक चम्मच डालेंगे soya sauce और दो चम्मच के करीब डाली है मैंने Tomato ketchup. थोड़े से हरी प्याज के पत्ते डालेंगे और थोड़ा सा डालेंगे हरा धनिया, जिससे बेहद ही बढ़िया फ्लेवर टेस्ट इसमें आएगा। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और 30 से 40 सेकंड्स तक लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको पकने देंगे इसी तरह से खुला ही। उसके बाद डालेंगे तिहाई टीस्पून ऑर्गेनो और थोड़ा सा स्प्रिंकल करेंगे चाट मसाला। मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, मैंने इसमें कॉर्नफ्लोर नहीं डाला है। अगर आपने सूप की थिकनेस और ज़्यादा बढ़ानी है तो आप एक चम्मच इसमें कॉर्नफ्लोर ऐड कर सकते हैं, लेकिन मुझे ऐसी ही थिकनेस पसंद है, ऐसी ही थिकनेस मैंने सूप की रखनी है, इसलिए मैं कॉर्नफ्लोर इसमें नहीं मिक्स करूँगी। तो ये देखिए सूप हमारा बनकर रेडी हो चुका है। अगर आपने और ज़्यादा सूप ही इसको बनाना है तो आधा या एक कप पानी गर्म करके इसमें और ऐड कर सकते हैं। अब गर्मा गर्म soupy pasta सर्व कर लेंगे, क्योंकि ये गर्मा गर्म खाने में ही ज़्यादा अच्छा लगता है। बेहद ही टेस्टी चटपटा ये soupy pasta बनकर तैयार होता है फ्रेंड्स। एक बार मेरे तरीके से ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बेहद ही पसंद आएगी। बच्चे भी इसको बेहद ही खुश होकर खाएँगे, डिमांड करके आपसे ये रेसिपी बार-बार बनवाएंगे। तो फ्रेंड्स, आप भी एक बार ये रेसिपी बनाना, खाना। फिर मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक टेक केयर, बाय बाय।